Hello everyone, welcome to G Centric. और पिछले लेक्चर तक हम लोग इंडिपेंडेंट सोर्सेस सारे के सारे कंप्लीट कर चुके हैं, चाहे वोल्टेज सोर्सेस हो, चाहे करंट हो, आइडियल हो, प्रैक्टिकल हो, सब कुछ कंप्लीट बात कर चुके हैं। अब इस लेक्चर से हम स्टार्ट करेंगे डिपेंडेंट सोर्सेस। और बहुत सारे स्टूडेंट इस डिपेंडेंट सोर्सेस से काफी डरते हैं। जब भी आप नेटवर्क सॉल्व करते हैं और इस तरह का ये पतंग वाला डायमंड शेप जैसा अगर सोर्सेस कनेक्ट है तो बहुत सारे स्टूडेंट अनकंफर्टेबल महसूस करते हैं कि सर इसको डील करते नहीं आता। अगर ये नहीं है, सिर्फ और सिर्फ अगर हमारे इंडिपेंडेंट सोर्सेस का नेटवर्क है तो हम आसानी से सॉल्व कर लेते हैं, बट जहां पर इसकी एंट्री होती है थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। बट बिलीव मी गाइस, मैं आपको इनका नामकरण कैसे होता है उसका भी एक इजी टेक्निक बताऊंगा कि इसको पहचानना कैसे, कौन से सोर्स का क्या नाम है। कई बार तो वाइवा या अच्छे पीएसयूज के इंटरव्यू में कई बार इनका ना एक सिंबल बना के दे देंगे और पूछेंगे इसका नाम बताओ, स्टूडेंट कंफ्यूज हो तो उसका नाम क्या है, इस तरह का वाइवा में पूछा जाता है। तो आपको मैं इसको देख के कैसे पहचानेंगे कि कौन सा नाम किसका है, है ना। नामकरण देखा मतलब चार शख्स है, उसमें से कौन सा क्या है, करंट डिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स है या वोल्टेज डिपेंडेंट करंट सोर्स है, कैसे पहचानेंगे वो भी बताऊंगा। और आगे चल के ये भी बताऊंगा कि सर्किट में जब डिपेंडेंट की एंट्री होती है तो उसको किस तरीके से डील करते हैं। बहुत ही इजी तरीका है, आपको डरने की जरूरत नहीं है। चलो सबसे पहले बात करते हैं नेमिंग की। तो मैं आपके सामने कुछ एग्जाम्पल सेट करता हूं, ठीक है, उनको एक बताऊंगा, बाकी सब आप बताएंगे। देखो सपोज करो ये मैंने इस तरीके से बनाया, ठीक है, ये अलग अलग, ये एक डायमंड शेप बनाया और मैंने यहां पर प्लस माइनस लिख दिया और इसको लिख दिया मैंने K into K into I X, ठीक है। आपको कुछ इस तरीके का सिंबल नजर आएगा। कैसा नजर आएगा सिंबल डिपेंडेंट में? आपको ये डायमंड शेप होगा, इसके अंदर हो सकता प्लस माइनस हो या हो सकता है एरो हो। सपोज करो कि एरो वाला एग्जांपल भी मैं आपको बता देता हूं, हो सकता है ये एरो हो, ठीक है, एरो, और यहां पर मैं बोल सकता हूं ये K into V X, K into V X, ठीक है। ये इस तरह के पैटर्न्स होते हैं। क्या पैटर्न होंगे? डायमंड शेप होगा, अंदर हो सकता है एरो हो या फिर प्लस माइनस हो, ये दो पॉसिबिलिटी बन सकती है। और यहां पे पॉसिबिलिटी क्या बन सकती है, हो सकता है के एक्स हो, हो सकता है के आई सॉरी के वी एक्स हो या फिर के इंटू आई एक्स हो, या फिर ऐसा भी हो सकता है, मैं अगर मैं इसको कॉपी कर दूं, है ना, इसको कॉपी कर लेते हैं अगर हम लोग, और यहां पर मैं एक ये बना देता हूं और दूसरा इसको भी कॉपी कर लेते हैं। चार पॉसिबिलिटी बन सकती है हमारे पास, चार पॉसिबिलिटी बन सकती है, चारों पॉसिबिलिटी पहले मैं बना देता हूं, ठीक है, उसके बाद हम लोग देखेंगे इनकी नेमिंग। चलो, तो क्या दो पॉसिबिलिटी प्लस माइनस है, तो इस एरो के साथ में के वी एक्स हो गया, तो हो सकता है के आई एक्स भी हो सकता है, है ना, जरूरी नहीं I X, I one, I two कुछ भी हो सकता है, ठीक है। और यहां पर हो सकता है आपका प्लस माइनस का, तो के आई एक्स हो चुका है तो ये हो गया वी एक्स, ठीक है। तो चार पॉसिबल केसेस है। क्या क्या रहेगा? डायमंड शेप रहेगा, उसके अंदर प्लस माइनस और एरो रहेगा, प्लस माइनस और एरो रहेगा, साथ में उसके साथ में कुछ यहां पर आपको लिखा रहेगा। ये के का मतलब क्या है? के की जगह कोई भी वैल्यू आ सकती है, टू, थ्री, फोर, फाइव कुछ भी हो सकता है, वन भी हो सकता है, ठीक है। और साथ में करंट भी हो सकता है और वोल्टेज भी हो सकता है, करंट भी हो सकता है, वोल्टेज भी हो सकता है, इस तरह का पैटर्न मिलेगा, ठीक है। चलो सबसे पहले तो इनका नाम क्या क्या है, है ना। अभी जैसे मैंने यहां बड़ी आसानी से बोल दिया था, current dependent current source, current dependent voltage source, voltage dependent current source, voltage dependent voltage source, आसानी से जो मैंने यहां पे बोल दिया था। अब आपको बताना है कि इनके नाम उनमें से किस किस के क्या क्या नाम है, ठीक है। आपको नामकरण करना है। तो देखिए मैं आपको नामकरण के लिए बहुत ही सिंपल तरीका बताता हूं, बहुत ही सिंपल तरीका है ना। सबसे पहले मुझे एक चीज बताइए, ये प्लस माइनस अगर लगा है तो ये क्या कौन सा सोर्स है हमारा? वोल्टेज सोर्स है। क्या बोलेंगे हम लोग? वोल्टेज सोर्स। क्या बोलेंगे? वोल्टेज सोर्स है। और इसकी डिपेंडेंसी किस पे है? इसकी डिपेंडेंसी है किस पे? करंट पे। तो हम ये बोल देंगे कि करंट डिपेंडेंट, क्या बोल देंगे? दैट इज करंट डिपेंडेंट, है ना। ये वाला जो एरो लगा है, ये वाला जो लगा है, ये वाला आगे वाला जो फ्रंट में है वो डिपेंडेंसी बताएगा। तो हम ये बोलेंगे कि करंट पे डिपेंडेंसी है तो करंट डिपेंडेंट, और ये क्या है, सोर्स कौन सा है? वोल्टेज सोर्स। तो हम क्या बोलेंगे? करंट डिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स। अब आसानी से कर लोगे, बिल्कुल कर लोगे। चलो इसका नाम देखते हैं, है ना, इसका नाम बताओ। तो अंदर क्या है? एरो है। एरो इसका मतलब क्या है? करंट सोर्स। एरो का मतलब क्या है? Current source. डिपेंडेंसी किस पे है? वोल्टेज पे। तो हम क्या बोलेंगे? Voltage dependent current source. Dependency किस पे है? वोल्टेज पे। तो वोल्टेज डिपेंडेंट करंट सोर्स। आसान है कि नहीं? अब जल्दी से इसका तो कर ही दोगे, है ना। थोड़ा सा मैं इसको और इस साइड में लेके आ जाता हूं, जगह कर देते हैं आपके लिए, ठीक है। चलो अब इसका आपको नेमिंग करना है, थोड़ा सा कलर भी बदल लेते हैं। इसका नेमिंग करना है, क्या नजर आ रहा है? एरो, इसका मतलब क्या है? करंट सोर्स है। क्या है? करंट सोर्स। और किस पे डिपेंडेंसी है? डिपेंडेंसी किस पे है? करंट पे डिपेंडेंसी है। तो करंट डिपेंडेंट, ये डिपेंडेंसी किस पे? ये बनाना नहीं है, है ना, ये एरो नहीं बनाना है, ये मैं सिर्फ आपको बता रहा हूं कि डिपेंडेंसी का एरो बना दिया आपको याद रखने के लिए, अदरवाइज ये एरो की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो करंट डिपेंडेंट करंट सोर्स। अब इसमें बचाओ, इसमें आपका क्या हो जाएगा? प्लस माइनस क्या हो गया? वोल्टेज सोर्स। वोल्टेज सोर्स किस पे डिपेंडेंसी है? डिपेंडेंसी किस पे? वोल्टेज पे। तो voltage dependent, voltage dependent वोल्टेज सोर्स हो गया, नेम क्लियर हो गया। अब आपको कभी भी किसी भी वाइवा में अगर इस तरीके से डायमंड शेप का या फिर K into V X, K into I X अगर दे दे तो और आपसे पूछे कि बताओ, लिख के बताओ इसका नाम क्या है, तो आप दो मिनट में पहचान लेंगे। प्लस माइनस होगा तो वोल्टेज सोर्स, एरो होगा तो करंट सोर्स। जिस पे डिपेंडेंसी है, करंट पे डिपेंडेंसी हुई तो करंट डिपेंडेंट फलाना सोर्स, और, अ, वोल्टेज पे डिपेंडेंसी हुई तो वोल्टेज डिपेंडेंट फला सोर्स। कर लोगे, बहुत ही आसान है। चलो तो सर एक चीज अब समझ में आ गई है आप लोगों को, मुझे ऐसा लगता है आपके मन में ऐसा होगा हाँ सर अब नेमिंग तो हम आराम से कर लेंगे, बट आपको एक चीज बताता हूं मैं। पहली चीज जब सर्किट सॉल्व करेंगे आगे की चीज बता रहा हूं आपको, बाकी याद रखना जब आएगा। ये जो जिस पे डिपेंडेंसी होती है ना, जिस पे भी डिपेंडेंसी होती है, ये डिपेंडेंट, ये तो किसी ना किसी सर्किट से जुड़ा रहेगा, ये किसी ना किसी सर्किट से जुड़ा रहेगा। देखिए थोड़ी देर के लिए ये मैं बोल देता हूं कि ये एक यहाँ पे प्लस माइनस, अ, थोड़ी देर के लिए two I two, two I two इस तरीके से गिवन है। यहाँ रेजिस्टेंस होगा, यहाँ पर कुछ रेजिस्टेंस, कैपेसिटेंस कुछ भी होगा, अब, अ, हो सकता है कैपेसिटेंस भी नहीं हो आपका, हो सकता है रेजिस्टेंस हो, कुछ भी हो। बट मैं आपको एक चीज बताऊं कि जिस पे भी डिपेंडेंसी होगी, जिस पे भी डिपेंडेंसी होगी, वो जो डिपेंडेंट हमारा वेरिएबल होगा वो सर्किट में कहीं ना कहीं पर गिवन होगा। सपोज करो ये आई टू यहां पे गिवन है। क्या बात ध्यान रखना है कि जो भी हमारा डिपेंडेंट वेरिएबल है, डिपेंडेंट वेरिएबल है, वो उसकी, उसका जो नोटेशन है कहीं ना कहीं इंटायर सर्किट में आप ध्यान से देखोगे तो ये जो है ये वे-, डिपेंडेंट वेरिएबल कहीं ना कहीं गिवन होगा, और जहां पर भी गिवन हो वहां से हमें एक इक्वेशन मिलेगी, वहां से हमें एक क्लू मिलेगा, एक हिंट मिलेगी सर्किट को सॉल्व करने के लिए। समझ में आया आपको क्या ध्यान रखना है? डिपेंडेंसी का मैंने बता दिया, नोटेशन क्या है, ठीक है, पहचानना नाम कैसे करना है ये बता दिया, और ये भी बता दिया आगे की चीज कि जिस पे भी डिपेंडेंट वेरिएबल है वो कहीं ना कहीं सर्किट में गिवन होगा और वहां से एक इक्वेशन हमारी जरूर बनती है सर्किट सॉल्व करते टाइम पे, ठीक है। बाकी इसको जब हम लोग, अ, सॉल्व करेंगे, जब क्वेश्चन सॉल्व करवाऊंगा तब मैं आपको इसको बार-बार बताऊंगा, है ना, कोई दिक्कत नहीं। जिसको समझ में आया अच्छी बात है, नहीं भी आया तो कोई दिक्कत नहीं। आगे जब सर्किट सॉल्व करेंगे तो जब डिपेंडेंस, डिपेंडेंट वेरिएबल्स वाले क्वेश्चंस करेंगे तब आपको मैं और डिटेल में आपको वहां पे बता दूंगा कि ये जो मैंने समझाया है ना, ये मैं क्वेश्चन जब करवा दूंगा तो और भी अच्छे से आपको समझ में आएगा, ठीक है। अब देखो अगर मैं यहां पे बोलूं तो ये क्या है, सारे के सारे यहां से लगा के यहां तक सारे के सारे क्या है, लीनियर डिपेंडेंट सोर्सेस है। क्या है ये, linear, linear dependent sources, dependent, linear dependent sources किसके रिस्पेक्ट में लीनियर है ये, with respect to, with respect to dependent variable, with respect to dependent variable, with respect to dependent variable, ठीक है। तो ये चारों के चारों क्या है, हम ये बोल सकते हैं डिपेंडेंट, अ, जो भी लीनियर डिपेंडेंट सोर्सेस है ये क्या है, linear dependent sources with respect to dependent variable, इनके डिपेंडेंट वेरिएबल के फॉर्म में। अच्छा, अगर मुझे मुझे अगर नॉन लीनियर वाला बनाना पड़े, मुझे अगर नॉन लीनियर बनाना पड़े तब मैं क्या करूंगा। सपोज करो ये वोल्टेज वी एक्स है, के इंटू आई एक्स का होल स्क्वायर, तो ये क्या हो गया, जैसे स्क्वायर हो गया इसका मतलब ये क्या है हमारा नॉन लीनियर है। ये क्या है, non linear, non linear, but ये हमारे सिलेबस में नहीं है, ठीक है। ये हमारे नेटवर्क के सिलेबस में ये जो स्क्वायर नॉन लीनियर वाला जो है वो आता ही नहीं है। बट मैंने आपको कट मत करो यार, चलो है ना, कट रहने देते है ना, हमारे नेटवर्क के सिलेबस में नहीं है, नेटवर्क के सिलेबस में नहीं है, क्योंकि ये क्या है हमारा नॉन लीनियर है। तो ये वाला जो हिस्सा है ये हमारे नेटवर्क में कहीं पर भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। नेटवर्क थ्योरी में सिर्फ और सिर्फ आपको विथ रिस्पेक्ट टू जो लीनियर है, लीनियर डिपेंडेंट सोर्स है with respect to dependent variable, इनके ऊपर कभी भी स्क्वेयरिंग नहीं मिलेगा, क्योंकि स्क्वेयरिंग वाले को बोलते हैं हम लोग नॉन लीनियर, जो कि नेटवर्क थ्योरी में हम लोग बहुत डिटेल में नहीं पढ़ते हैं। समझ में आ गया? अब आप बोलोगे सर एक बात तो हमें समझ में आई कि डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट पढ़ने के बाद कि इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स और करंट सोर्स तो समझ में आता है कि प्रैक्टिकली एग्जिस्ट करते हैं, बट ये डिपेंडेंट क्या फिजिकली या प्रैक्टिकली एग्जिस्ट करते हैं या फिर इनका यूटिलिटी क्या है? तो मैं आपको बताऊं कि फिजिकली एग्जिस्ट नहीं करते हैं। ये जितने भी सोर्सेस हैं ये फिजिकली एग्जिस्ट नहीं करते हैं। तो इसका मतलब क्या है, क्या मन मन गढ़त कहानियां हैं क्या ये, या सिर्फ और सिर्फ मन से बनाई हुई कहानियां हैं क्या? बिल्कुल है, क्योंकि साइंस को समझना है तो बहुत सारी चीज हम लोग मन गढ़त करते हैं सिर्फ नोटेशंस के लिए, है ना। हो सकता है कोई किसी ने के से नोट, नोटेशन दिया हो, किसी ने और किसी से नोटेशन दिया होगा। तो ये सारे के सारे जो भी डिपेंडेंट सोर्सेज है फिजिकली एग्जिस्ट नहीं करते हैं। इनका यूटिलिटी सिर्फ और सिर्फ एक जगह पे है, जहां पर हम क्या करते हैं, जो सॉलिड स्टेट हमारे जितने भी कंपोनेंट है, solid state transistor, BJT, MOSFET, इनकी मॉडलिंग करने के लिए, इलेक्ट्रिकल मॉडलिंग करने के लिए इनका यूज करते हैं हम लोग। कहां करते हैं? जितने भी हमारे सॉलिड स्टेट एलिमेंट है लाइक मॉसफेट, जितने भी सेमीकंडक्टर वाली जो दुनिया है, मॉसफेट, बीजेटी, उनमें जब आपको एच पैरामीटर और ये सारा चिप बनाओगे तो वहां पर ये आपके जितने भी डिपेंडेंट सोर्सेस है इलेक्ट्रिकल, उन, उन हम बोल सकते हैं जैसे ओपेम हो गया, ओपेम या फिर मॉसफेट जो डिवाइसेस है उनका मॉडलिंग, मैथमेटिकल मॉडलिंग, उसको हम लोग इलेक्ट्रिकली अगर हमको दिखाना है तो किस तरीके से शो कर सकते हैं, उसको इलेक्ट्रिकली मॉडलिंग करने के लिए, इलेक्ट्रिकल मॉडलिंग करने के लिए इस डिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट सोर्सेज का हम यूज करते हैं। ठीक है, तो एक एप्लीकेशन भी समझ में आ गया। तो ये पॉइंट्स मैं लिखवा देता हूं वन बाय वन ताकि आपको याद रहे, क्योंकि इंटरव्यू में कई बार पूछते हैं। तो चलिए गाइस, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने लिख दिए जो मैंने समझाया था कि dependent sources are useful to represent Electrical model of solid state devices such as op amp transistor etcetera. अब बहुत सारे स्टूडेंट जो अभी थर्ड सेमेस्टर में होंगे नए नए, जिन्होंने नेटवर्क के अलावा बहुत सारा सब्जेक्ट नहीं पढ़ा होगा इलेक्ट्रॉनिक्स वाला, जब आप इलेक्ट्रॉनिक्स में एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स या ट्रांजिस्टर, बीजेटी, मॉस्फेट और ये सब पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि इनका बार बार यूज करेंगे हम लोग डिपेंडेंट सोर्सेज का। हम लोग हमारे नेटवर्क में भी बहुत ज़्यादा यूज़ करेंगे, नेटवर्क में भी पूरा जब नेटवर्क सॉल्विंग देखेंगे तो हम लोग टू पोर्ट में बहुत ज़्यादा यूज़ करेंगे, ठीक है। ट्रांसफार्मर में जो मैग्नेटिक कपल सर्किट है वहाँ पर यूज़ करेंगे डिपेंडेंट सोर्सेज का। बट यूज़ इतना ही होगा कि हम लोग किसी सर्किट को या किसी एलिमेंट को या किसी डिवाइस को हम क्या कर रहे हैं, मॉडलिंग करने के लिए यूज़ कर रहे हैं, मॉडलिंग करने के लिए यूज कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ, ठीक है। और डिपेंडेंट सोर्सेज आप फिजिकली एग्जिस्ट नहीं करते हैं, फिजिकली एग्जिस्ट नहीं करते, they are not a physically existing element, ठीक है। The dependent sources are linear and bilateral element, ये पॉइंट भी बहुत बार स्टूडेंट पूछते हैं, ठीक है। क्योंकि देखिए क्या होता है ना, अदर देन जो GATE एग्जामिनेशन होती है तो वहां पर ये जो पॉइंट है ना, जैसे एसएससी जेई के एग्जाम्स हो गए या फिर जो पीएसयूज के पेपर हो गए, वहां पर ये बायलेटरल है, लीनियर है, तो चार ऑप्शन गिवन होते हैं डिपेंडेंट सोर्सेज क्या है। इंडिपेंडेंट क्या थे, इंडिपेंडेंट क्या थे, इंडिपेंडेंट नॉन लीनियर थे, और डिपेंडेंट क्या है, लीनियर है। और इंडिपेंडेंट क्या थे, यूनिलेटरल थे, बायलेटरल थे, वो यूनिलेटरल थे, ये क्या है आपके बायलेटरल है, है ना। टेबल भी बना सकते हो चाहो तो, एक टेबल बना के डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट में आप लिख सकते हो कि लीनियर है, बायलेटरल है, है ना। और वो क्या थे, एक्टिव थे। आई बात समझ में? तो इंडिपेंडेंट आपके, अगर मैं बात करूं यहां पे, चलो वापस से यहां चलते हैं, तो ये जो इंडिपेंडेंट थे ये हमारे एक तो एक्टिव थे, ठीक है, दूसरा क्या था, नॉन लीनियर था और यूनिलेटरल थे। और डिपेंडेंट क्या हुए अभी तक की कहानी में, ये है हमारे लीनियर और बायलेटरल है। अब मुद्दा ये है एक्टिव है या पैसिव है, मुद्दा क्या है, एक्टिव है या पैसिव है। सर यहां तो हमने कॉन्फिडेंटली बोल दिया था एक्टिव है, बट यहां पे कॉन्फिडेंटली नहीं बोल पाएंगे एक्टिव है या फिर पैसिव है। तो हमारा आंसर होगा, अगर कोई पूछे आपसे कि बताइए डिपेंडेंट सोर्सेस एक्टिव है या पैसिव है, ये क्वेश्चन आपसे अगर कोई पूछे तो आप क्या करोगे, बोलोगे सर ये डिपेंड करता है सिचुएशन पे। क्या बोलोगे आप, सर डिपेंड करता है सिचुएशन पे। सामने वाला अगर इंटरेस्टेड होगा, वैसे तो सामने वाला समझ जाएगा, इसे पता है, ये स्टेटमेंट बोलते से ही सामने वाला जो इंटरव्यूअर होगा वाइवा वगैरह में कॉलेज टाइम पे या फिर पीएसयू में, वो, वो समझ जाएगा कि हाँ इस बंदे को आता है, आगे पूछने की जरूरत नहीं, वो दूसरा क्वेश्चन पूछ लेगा। बट हो सकता है उसके मन में थोड़ा सा डाउट हुआ कि पता नहीं इसको पता है कि नहीं, तो आपका आंसर क्या था, सर ये डिपेंड करेगा सिचुएशन पे। तो वो बोलेगा इंटरव्यूअर कि प्लीज एलोबरेट योर सिचुएशन, आपके सिचुएशन एक्सप्लेन करिए कि कहां पर है कहां पर नहीं है। तब आप क्या बोलेंगे, वो ये बोलेंगे, मैं बताता हूं आपको क्या बोलना है आपको उस टाइम पर। देखिए उस टाइम पर आपको बताना है कि जब भी कभी नेटवर्क में, जब भी कभी नेटवर्क में, देखिए ये नेटवर्क आपको नजर आ रहा है, इसमें फोर ओम है, टू ओम है और ये डिपेंडेंट। अब मुझे एक चीज बताइए, रेजिस्टेंसेस दोनों के दोनों क्या है आपके, पैसिव है, दोनों के दोनों क्या है, पैसिव एलिमेंट है।
और यहां पर इस नेटवर्क में कोई भी एक्टिव एलिमेंट है क्या? अभी इसके बारे में मत छोड़ो, अभी बोलोगे ये जो ये हमारा डिपेंडेंट सोर्सेस है, अभी इसके बारे में डिसाइड नहीं एक्टिव है पैसिव है, ठीक है, अभी इसको छोड़ दो। इसके अलावा कोई भी एक्टिव एलिमेंट है क्या? नहीं है। तो इसका मतलब है कि जब भी कभी नेटवर्क में नेटवर्क में कोई भी इंडिपेंडेंट सोर्स नहीं है, कोई भी इंडिपेंडेंट सोर्स नहीं है, सिर्फ और सिर्फ रेजिस्टेंसेस है और साथ में आपका एक डिपेंडेंट सोर्स लगा है, तो ये जो डिपेंडेंसी है ना इसकी किसके ऊपर है? Vx से। और Vx कहाँ है? यहाँ है। और ये Vx तभी पिक्चर में आएगा जब यहाँ पे करंट आना चाहिए, जब यहां पर करंट आना चाहिए, क्योंकि करंट होगा, रेजिस्टेंस होगा, तभी तो वोल्टेज Vx होगा, और वोल्टेज Vx हुआ तभी तो इस सोर्स को एनर्जी मिलेगी, क्योंकि ये Vx की वैल्यू हुई, सपोज करो Vx equal to two volt, तो जब 2 वोल्ट का यहां होगा तो 2 इंटू टू क्या हो गया, 4 हो गया, तो ये 4 वोल्ट की बैटरी बन गई उस केस में। बट आपको इसको अगर 4 वोल्ट की बैटरी बनाना है या कुछ भी बनाना है, मतलब इसको जगाना है, ये सोया हुआ है अभी, ये सोए, ये जो सोर्स है ये अभी क्या है, सोया हुआ है, इसको एक्टिव कौन करेगा? इसको एक्टिव करेगा ये वेरिएबल। और ये वेरिएबल कहां लगा है? ये वेरिएबल यहां पे लगा है। इस वेरिएबल को जगने के लिए क्या चाहिए? करंट चाहिए। और ये करंट कहां से आएगा? ये करंट तो जनरेट करने वाला इस सर्किट में कोई भी नहीं है। तो हम क्या बोलेंगे ना, करंट अगर नहीं आया तो Vx भी नहीं होगा और इसका भी कोई मतलब नहीं रहेगा। इस केस में ये आपका हो जाएगा पैसिव एलिमेंट। ये क्या हो जाएगा? पैसिव डिपेंडेंट सोर्स, पैसिव। इसका नेचर क्या हो जाएगा? पैसिव हो जाएगा। और इसको बोल सकते हैं हम लोग डेड सर्किट। इस पूरे सर्किट को बोलेंगे डेड सर्किट। डेड सर्किट बिल्कुल सोया हुआ है, जान ही नहीं है, है ना, बिल्कुल सोया हुआ है, जान ही नहीं, डेड सर्किट, क्योंकि इसके अंदर करंट ही नहीं है। तो क्योंकि सारा का सारा खेल क्या है, और ये करंट प्रोड्यूस करने के लिए आपको एटलीस्ट एक इंडिपेंडेंट सोर्सेस की जरूरत पड़ेगी। समझ में आ गया? सेकंड केस लेते हैं, सेम थोड़ा सा मैंने मॉडिफिकेशन कर दिया। चलो, तो यहां पर ये Vx किस पे डिपेंड है? यहां पर। और इस Vx में ये Vx कब एक्टिव होगा? रेजिस्टेंस है, यहां पर करंट आएगा तभी होगा, क्योंकि वोल्टेज इक्वल टू क्या होगा? I into R, तो रेजिस्टेंस इंटू करंट। तो करंट कौन प्रोड्यूस करेगा? ये वोल्टेज सोर्स करंट प्रोड्यूस कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है, क्योंकि ये क्या है? ये आपका एक्टिव एलिमेंट है, एक्टिव सोर्स है, इंडिपेंडेंट सोर्स है। तो हम ये बोलेंगे, कंक्लूजन ये है कि अगर नेटवर्क में सिर्फ और सिर्फ पैसिव एलिमेंट है, सिर्फ और सिर्फ पैसिव एलिमेंट है और सिर्फ और सिर्फ डिपेंडेंट नेटवर्क से, जो भी नेटवर्क है वो किससे भरा हुआ है? डिपेंडेंट सोर्सेज से, तो उसको बोलेंगे डेड सर्किट। उस केस में हमारा जो डिपेंडेंट सोर्स होगा उसका नेचर होगा पैसिव।
आई बात समझ में? और यहां पर अगर आपके सर्किट में डिपेंडेंट के साथ में एटलीस्ट एक, एक भी बैटरी लग गई, एक भी इंडिपेंडेंट सोर्स आ गया, तो ये पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, सर्किट एक्टिव हो जाएगा। उस केस में इसको बोलेंगे हम लोग active dependent source, active dependent source. मजा आया होगा, है ना? बहुत बहुत ही मजेदार चीज है, क्योंकि यहां से इंटरव्यू वगैरह में चीजें पूछी जाती है। तो डिपेंडेंट सोर्स एक्टिव है या पैसिव है, तो आप क्या बोलेंगे, डिपेंड करता है सिचुएशन। और अगर इंटरव्यूअर ने बोला प्लीज एलोबरेट योर सिचुएशन, तो आप क्या बोलेंगे, ये लो सिचुएशन सर, पैसिव और एक्टिव, खुश हो जाएगा, आपको अच्छा नंबर दे देगा, है ना। और जॉब इंटरव्यू हुआ तो सिलेक्शन के भी चांसेस ज्यादा हो जाएंगे। तो इसी को मैंने क्या किया है, यहां पर लैंग्वेज के फॉर्म में लिख दिया है, नोट करके। जो भी इंपॉर्टेंट चीजें वो मैं नोट करके लिख देता हूं, ठीक है। जो भी इंपॉर्टेंट चीजें क्या लिख दिया मैंने, dependent source is act as a active, is act as a active, है ना, हाईलाइट कर देता हूं मैं, act as a active, act as active when at least one independent source that is 8 volt, यहां पे क्या है 8 volt present in the network, otherwise it act as a passive element, ठीक है। तो आप क्या बोलोगे कि डिपेंडेंट सोर्सेस का नेचर क्या है, एक्टिव है और पैसिव दोनों हो सकते हैं, depend on the situation. At least अगर एक इंडिपेंडेंट सोर्स नेटवर्क में है तो वो क्या हो जाएगा, एक्टिव, अदरवाइज पैसिव। तो ये नोट पॉइंट भी आप लिख सकते हो। मजा आया होगा डिपेंडेंट सोर्सेस में, ठीक है। अब इनकी देखिए, अभी तक ये देखिए इलेक्ट्रिकल नेटवर्क में भी क्या है, डिपेंडेंसी है ना, कहीं ना कहीं क्लू गिवन है, जिस पे भी डिपेंडेंट वेरिएबल है वो वेरिएबल कहीं ना कहीं एग्जिस्ट करता है। अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे वो आगे के जो लेक्चर्स पढ़ेंगे हम लोग, नेटवर्क को सॉल्व करेंगे तो वहां पर एक एक क्वेश्चन सॉल्व करके देखेंगे तो आपको बहुत मजेदार तरीके से मजा आएगा, ठीक है। और बहुत आसान, आसानी से आप जो भी डिपेंडेंट वेरिएबल से अभी तक डरते थे ना, क्योंकि कई बार देखिए मैं भी स्टूडेंट था ना, जब भी ये डिपेंडेंट आ जाते थे तो मेरा भी शुरुआत में मजा नहीं आता था। एक क्वेश्चन करते करते जैसे डिपेंडेंट आया ऐसा लगता है बाईपास करने का मन करता है, बट क्या करें, मजबूरी है, सिलेक्शन लेना है तो करना तो पड़ेगा। तो फिर सीखा, और जब करना ही है तो मन से ही करें, थोड़ा दिल लगा के करें। तो दिल लगा के करने के लिए थोड़ा सा चीजों को थोड़ा सा बेसिक से जान लोगे तो काम आसान हो जाएगा। तो इसीलिए मेरा भी पर्पस यही है इसको अच्छे से पढ़ाने का कि आप जीरो से आप जान जाइए और उसके बाद इसको जब सर्किट में सॉल्व करेंगे आपके लिए बहुत ही ईजी तरीके से इसको पिक कर लोगे। जो मैंने यहाँ पे जो भी बातें बोली बहुत इंपॉर्टेंट है, जब सर्किट सॉल्व करेंगे तो इन पॉइंट्स को मैं बार-बार याद दिलाते रहूंगा, ठीक है। तो एट दिस नोट हमारा ये यूनिट पूरी तरीके से कंप्लीटली खत्म होता है। टाइप्स ऑफ सोर्सेस हम लोगों ने पढ़ लिए हैं, ठीक है, चाहे वो डिपेंडेंट हो इंडिपेंडेंट हो, सब कुछ हम लोगों ने फिनिश कर लिया है। और एट दिस नोट हमारा ये यूनिट भी फिनिश होता है। नेक्स्ट, अब थ्योरेटिकल पोर्शन अब बहुत ज्यादा नहीं है। नेक्स्ट यूनिट से हम लोग Kirchhoff's current law, KCL, KVL और ये सब स्टार्ट करेंगे और एक नई यूनिट स्टार्ट करेंगे, बेसिक सॉल्विंग टेक्निक, किसी भी नेटवर्क को सॉल्व करने की। अब देखियो आरएलसी पढ़ लिया हम लोगों ने, रेजिस्टेंस, इंडक्टेंस, कैपेसिटेंस, इनके बारे में इंफॉर्मेशन ले ली, सोर्सेस के बारे में इंफॉर्मेशन ले ली, तो अब बचा क्या, अब सॉल्व करना है। अब सॉल्विंग मेथड्स के सर्किट बना लिया अभी हम लोगों ने, है ना। सर्किट क्या क्या हुआ देखो, मैं थोड़ा सा आपको वो कर देता हूं, एक पिक्चर बना देता हूं आपके दिमाग में। अभी तक हम लोग रेजिस्टेंस, इंडक्टेंस और कैपेसिटेंस इनकी पूरी तरीके से जानकारी ले चुके हैं, ठीक है। और इनके अंदर फ्लो होने वाले charges, current, voltage, voltage, current, ठीक है, और पावर, एनर्जी, सबके बारे में थोड़ा थोड़ा इंट्रो ले चुके हैं। इसके बारे में जो सोर्सेस है, प्लस माइनस करंट सोर्स होगा, वोल्टेज सोर्स होगा, इनके बारे में भी देख चुके हैं। मतलब हमने कंप्लीटली नेटवर्क ड्रॉ कर दिया है। कंप्लीटली क्या कर दिया है, नेटवर्क के सारे आरएलसी पैरामीटर के बारे में जानकारी ले ली है, सोर्सेस के बारे में इंफॉर्मेशन ले ली है। अब हमें क्या करना है, इसको सॉल्व करना है। क्या करना है इसको, अब हमें सॉल्व करना है। और सॉल्व करने के लिए बहुत सारी टेक्निक्स बनाई गई है। सर्किट को सॉल्व करने के लिए बहुत सारी मेथड्स, बहुत सारी टेक्निक बनाई गई है। उन टेक्निक्स को मैंने दो हिस्सों में डिवाइड किया है, बेसिक सॉल्विंग टेक्निक और एडवांस सॉल्विंग टेक्निक, ठीक है। तो अगले लेक्चर से पहले हम लोग एक यूनिट में क्या करेंगे, बेसिक सॉल्विंग टेक्निक पढ़ेंगे, देन एडवांस सॉल्विंग टेक्निक पढ़ेंगे। टेक्निक बहुत अच्छे से सीख गए, उसके बाद जो मर्जी हो उस टेक्निक से सॉल्व करना, मुझे तो चाहिएगा सिर्फ और सिर्फ आंसर। तो नेक्स्ट लेक्चर से मिलेंगे basic solving technique, not advance, basic solving technique के साथ। Okay, thank you.